तो केंद्रीय मंत्री और रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष ramdasathavale ने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में उम्मीदवार उतारने से इनकार कर दिया है। अठावले ने एमपी विधानसभा चुनाव में बीजेपी की सभी 200 सीट सीटों पर 230 सीटों पर समर्थन देने का ऐलान किया है। Munsif TV से बात की, सुनाते हैं आपको।
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के बीच एनडीए गठबंधन में राज्य मंत्री ramdasathavale जी इस वक्त भोपाल में हैं और यहाँ हम उनसे बात करेंगे। अठावले साहब, किस तरह मध्य प्रदेश में चुनाव जो चल रहा है उसमें आपकी पार्टी की आरपीआई की क्या भूमिका रहेगी?
हाँ, तो मतलब Republican Party of India Madhya Pradesh के कई जिलों में काम करती है। रिपब्लिकन पार्टी दलित, आदिवासी, ओबीसी, माइनॉरिटी और सभी वर्गों के लिए काम करती है और रिपब्लिकन पार्टी हमारी बहुत पुरानी पार्टी है। तो आज मैंने बीजेपी के ऑफिस में जाकर माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी, प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा जी और लेबर एंड पर्यावरण मंत्री जैसे सेंट्रल के भूपेंद्र यादव जी, इनके साथ मेरी आधा पौना घंटा तक बात हुई और उसमें मैंने उनके सामने मेरी पार्टी की भूमिका रखी है कि जो मध्य प्रदेश में जो विधानसभा के चुनाव आ रहे हैं उसमें रिपब्लिकन पार्टी एक भी सीट खड़ी नहीं करेगी, सभी सीटों पर बीजेपी का समर्थन करेगी और दलित और माइनॉरिटी का जो वोट है ये वोट ज्यादा से ज्यादा बीजेपी को कैसा मिले उसके लिए हम कोशिश करेंगे, ऐसा विश्वास हमने उनको दिया है। और माहौल मुझे यहाँ का नजर आ रहा है कि मध्य प्रदेश में बीजेपी सत्ता में आएगी और कांग्रेस पार्टी की जो हालत है ये हालत इतनी अच्छी नहीं है। कांग्रेस पार्टी ने कैंडिडेट भी अच्छे नहीं दिए हैं और जिस तरह नौ सवा नौ सालों में नरेंद्र मोदी जी ने काम किया है, जो जनधन योजना के 50 करोड़ अकाउंट बैंक में खुले हैं, उसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है, दलित भी है। हमारे मुद्रा योजना का 36 करोड़ लोगों को लोन मिला है, 9 करोड़ से ज्यादा लोगों को गैस सिलेंडर मिले हैं, कम से कम 4 करोड़ से ज्यादा लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना का मकान मिला है। आयुष्मान भारत योजना एक है, वो मेडिकल की ट्रीटमेंट के लिए एक साल में 5 लाख रुपए देने की योजना है, उसमें भी मतलब कम से कम 4 करोड़ लोगों को फायदा हुआ है।
मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ आरपीआई के जो नेता हैं जैसे मोहम्मद एहसान हुए या अन्य नेता जो हैं, उनका भविष्य क्या रहेगा?
हाँ, तो मतलब उनका भविष्य ये रहेगा कि अभी अगर यहाँ बीजेपी की सत्ता आती है तो मैं मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष माननीय ऊपर जेपी नड्डा जी है, अमित शाह जी है, इनसे बात करूंगा। और रिपब्लिकन पार्टी ने पूरा समर्थन बीजेपी को दे दिया था, इसीलिए सत्ता में भागीदारी आरपीआई को मिलनी चाहिए, इसीलिए जरूर मैं कोशिश करूंगा। मोहम्मद एहसान तो हमारे पुराने लीडर है, वो माइनॉरिटी के होने के बावजूद भी मेरे से कंधे को कंधा लगाकर कई सालों से काम करते हैं और उनका जनाधार भी माइनॉरिटी में बहुत अच्छा है। तो जो मतलब हमें इस सत्ता की भागीदारी में मिलेगी उसमें जरूर कार्यकर्ताओं का विचार किया जाएगा।
महाराष्ट्र में आपकी पार्टी आपने मांग की आपकी पार्टी ने कि कोई कैबिनेट मंत्री में जगह दी जाए आरपीआई को, तो उस पर क्या विचार?
हाँ, तो मतलब जिस तरह ढाई साल तक महाविकास आघाड़ी का उद्धव ठाकरे का सरकार था, बाद में एकनाथ शिंदे 40 एमएलए शिवसेना के और 10 एमएलए इंडिपेंडेंट, 50 एमएलए को साथ में लेकर महाविकास आघाड़ी छोड़कर आए और उद्धव ठाकरे को रिजाइन देना पड़ा। उसके बाद जो सरकार बनी उसमें माननीय देवेंद्र फडणवीस जी ने बड़ा मन करके एकनाथ शिंदे जी के कारण सरकार बनी है, इसीलिए उनको महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनाया और खुद वो डिप्यूटी सीएम बन गए। तो शुरू में तो ये दोनों का शपथ ग्रहण हुआ था, बाद में जब हमने मांग किया था कि भाई हमको एक मंत्री पद मिलना चाहिए, तो देवेंद्र फडणवीस जी ने विस्तार होने के वक्त पर जरूर विचार किया जाएगा, ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया है। तो जब
राहुल गांधी की बात करें, अगर राहुल गांधी जी की बात करें तो उन्होंने कल जो है अडानी को लेकर प्रधानमंत्री पर हमला बोला है, उस पर क्या कहेंगे?
मुझे लगता है कि राहुल गांधी इसी तरह के बेबुनियाद हमले करते रहते हैं, आरोप करते रहते हैं। अदानी के बारे में अदानी का और नरेंद्र मोदी जी का कोई संबंध नहीं है। जो भी अदानी को कुछ कॉन्ट्रैक्ट मिलते हैं वो नियम के मुताबिक वहाँ टेंडर भरा जाता है और वहाँ जो एक्सपर्ट कमेटी होती है वो सब देखकर वहाँ नियम के मुताबिक उनको काम मिलता है। उसी तरह कुछ काम अदानी की कंपनी है तो उनको मिले होंगे, उसका सरकार से या मोदी साहब के कोई संबंध नहीं है। लेकिन बार बार राहुल गांधी आरोप करते रहते हैं और अदानी का अदानी का जानबूझकर टारगेट करते हैं, लेकिन उसमें मोदी जी का कोई संबंध नहीं है।
और इसराइल और हमास का जो युद्ध चल रहा है, जो फिलिस्तीन भी है उसमें, तो उस पर क्या कहेंगे?
हाँ, तो उस पर हम ये कहेंगे कि भाई ये युद्ध बंद होना चाहिए, क्योंकि अभी तक कुछ सात आठ हजार लोगों की मौत हुई है, तो हिंसा होना ये अच्छी बात नहीं है। हम शांति चाहते हैं और ये युद्ध जल्दी जल्दी बंद होना चाहिए। और हमारी भूमिका ये है कि हमास ने ही जानबूझकर इसराइल पर हमला किया और इसके लिए अभी इतना युद्ध हो गया, इसलिए अमेरिका ने भी इसराइल को सपोर्ट किया। हमारे भारत सरकार की तरफ से नरेंद्र मोदी जी ने भी इसराइल का समर्थन किया है, कुछ लोग हमास का भी समर्थन कर रहे हैं। लेकिन जो हमास में जो गाजा पट्टी है, ये गाजा पट्टी इसराइल का एक पार्ट है और ये झगड़े का मेन कारण है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि भारत सरकार ने जो निर्णय लिया है वो सही निर्णय है, इसराइल का ही समर्थन करना चाहिए।
दलितों की बात करें तो आप पिछले कई सालों से मांग कर रहे हैं शस्त्र लाइसेंस की, वो मामला कहाँ तक पहुंचा?
क्या?
दलितों का शस्त्र लाइसेंस के लिए आपने मांग की है, वो मामला कहाँ तक पहुंचा?
हाँ, मतलब अभी हमने तो मांग किया था कि भाई इसलिए हमने किया था कि भाई हमको हथियार चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
लेकिन अत्याचार रोकने के लिए उसका कुछ हद तक फायदा हो सकता है, इसलिए हमने मांग किया था। लेकिन वो शस्त्र के परमिशन देने का निर्णय शायद सरकार की तरफ से नहीं हो सकता है, क्योंकि उससे हिंसा बढ़ेगी। इसी तरह का एक सोच जो है, ये सोच सरकार का हो या बाकी के लोगों का वो है, वो ऐसा है। लेकिन शस्त्र के परवाने अगर ना भी मिले, लेकिन दलितों का संरक्षण पुलिस ने करना चाहिए।